हेलो एवरीबॉडी, सबसे पहले हम इस पूरा पैराग्राफ को रीड करेंगे, then translate. तो चलो स्टार्ट करते हैं, let's go. मेरी सबसे अच्छी दोस्त हिमानी है, वह मेरे बगल में रहती है। हम एक ही स्कूल में जाते हैं, लेकिन हम अलग अलग कक्षाओं में हैं। मैं पैदल स्कूल जाती हूँ, लेकिन वह बाइक से जाती है, क्योंकि वह हमेशा देर से उठती है। स्कूल के बाद हम पहले अपना होमवर्क पूरा करते हैं, फिर हम अपना पसंदीदा संगीत सुनते हैं, फिर हम बैडमिंटन खेलते हैं, कभी कभी हम लुका छिपी खेलते हैं, फिर घर वापस आ जाते हैं। आप नोटिस किए होंगे ये पूरा पैराग्राफ प्रेजेंट टेंस में लिखा हुआ है। आप पहचान भी देख सकते हैं, ता है, ती है, ते है पूरा। तो इसे ट्रांसलेट करने से पहले हमें प्रेजेंट टेंस का इंडेफिनिट और सिंपल का फॉर्मूला देखना होगा। प्रेजेंट टेंस के इंडेफिनिट या फिर सिंपल टेंस कहें, इसका स्ट्रक्चर होता है सब्जेक्ट प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। आपको पता होगा कि वर्ब हमेशा प्लूरल फॉर्म में होते हैं। यदि वर्ब प्लूरल फॉर्म में है तो हमारे ये सब्जेक्ट जो है you, we, दे या प्लूरल नाउन, it means हमारा सब्जेक्ट यदि प्लूरल है तो हमें वर्ब को बदलने की जरूरत नहीं होती है। लेकिन यदि सब्जेक्ट सिंगुलर हो, जैसे कि ही, सी, इट या सिंगुलर नाउन का हो एनी नेम, तब हम वर्ब में S, ES, IS add करके उसे सिंगुलर बनाते हैं। S, ES, IS बनाने का अपना ही एक रूल होता है वर्ब को सिंगुलर फॉर्म बनाने के लिए। तो आपको ये याद रखना पड़ेगा, प्रेजेंट इंडेफिनिट या सिंपल टेंस कहें, इसका स्ट्रक्चर सब्जेक्ट प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट होता है। यदि सब्जेक्ट सिंगुलर हो, he, she, it singular name, तो वर्ब में हम S, ES, IS लगाते हैं ताकि यह हमारा सिंगुलर बन सके, क्योंकि सब्जेक्ट यदि सिंगुलर है तो वर्ब हम सिंगुलर ही यूज करते हैं। यदि सब्जेक्ट प्लूरल हो, you, we, they plural, तब हम वर्ब प्लूरल ही यूज करते हैं, राइट। तो चलो इस पैराग्राफ को ट्रांसलेट करते हैं। मेरी सबसे अच्छी दोस्त हिमानी है। मेरी मतलब माय, सबसे अच्छी मतलब बेस्ट फ्रेंड, है मतलब इज हिमानी। तो हम पढ़ेंगे my best friend is Himani. वह मेरे बगल में रहती है।
रहना मतलब लिव। आपको पता है कि यहाँ पे लड़की है इसलिए हम सी यूज करें हैं और यह सिंगुलर है इसलिए हमारा वर्ब में एस लगा हुआ है, लिव्स, राइट। तो हमारा सिंगुलर यदि सब्जेक्ट हो तो वर्ब भी सिंगुलर होना चाहिए, इसलिए यहाँ पे एस लिखा हुआ है। She lives next door to me. हम एक ही स्कूल में जाते हैं लेकिन हम अलग अलग कक्षाओं में हैं। एक ही स्कूल मतलब सेम स्कूल, गो मतलब जाना, बट को हम हिंदी मतलब लेकिन होता है, वी मतलब हम, अलग अलग कक्षा मतलब डिफरेंट क्लासेस। तो हम रीड करेंगे, we go to the same school but we are in different classes. मैं स्कूल पैदल जाती हूँ। पैदल जाना मतलब walk to school. I walk to school, मैं स्कूल पैदल जाती हूँ, लेकिन वह बाइक से जाती है। बट मतलब लेकिन, वह मतलब लड़की के लिए सी। उसके बाद हमने अभी पढ़ा कि यदि सी मतलब सिंगुलर है तो वर्ब भी सिंगुलर बनाना पड़ेगा, इसलिए गो में ES लगाए हैं, राइट। इसलिए हम पढ़ेंगे but she goes by bike, क्योंकि मतलब because, सी मतलब कि वह, हमेशा मतलब ऑलवेज, देर से उठना मतलब देर मतलब लेट, और उठना मतलब गेट्स अप। तो यहाँ पे हम रीड करेंगे, I walk to school, मैं स्कूल पैदल जाती हूँ लेकिन वह बाइक से जाती है। But she goes by bike, क्योंकि वह हमेशा देर से उठती है, because she always gets up late. School के बाद मतलब कि स्कूल के बाद मतलब आफ्टर स्कूल, we मतलब हम, फिनिश मतलब होता है पूरा करना, अवर मतलब अपना, होमवर्क मतलब होमवर्क, फर्स्ट मतलब पहले, राइट। तो यहाँ पे स्कूल के बाद आफ्टर स्कूल हम पहले अपना होमवर्क पूरा करते हैं। We finish our homework first, फिर हम अपना पसंदीदा संगीत सुनते हैं। फिर मतलब then, we मतलब हम, अपना के लिए अवर, पसंदीदा मतलब फेवरेट, संगीत मतलब म्यूजिक और लिसन मतलब होता है सुनना। तो हम पूरा sentence पढ़ेंगे, then we listen to our favourite music.
फिर हम बैडमिंटन खेलते हैं। फिर मतलब then, we मतलब हम, प्ले मतलब खेलना, बैडमिंटन। तो हम रीड करेंगे then we play badminton. आप यहाँ पे देख पा रहे हैं वी मतलब ये प्लूरल है सब्जेक्ट, राइट, हम मतलब दोनों, तो यहाँ पे प्ले वर्ब जो प्लूरल ही यूज किया है। कभी कभी हम लुका छिपी खेलते हैं। कभी कभी को हम English में सम टाइम कहते हैं। प्ले मतलब खेलना, हाइड एंड सी मतलब लुका छिपी। तो हम रीड करेंगे sometime we play hide and seek. फिर हम घर वापस आ जाते हैं। फिर मतलब then, we मतलब हम, होम मतलब घर, गो बैक मतलब वापस आना। तो हम पढ़ेंगे then we go back home. आपको पता होगा तो अच्छी बात है, परंतु मैं बता देती हूँ कि सम टाइम हमारे पास नोटिफिकेशन ऑन the time नहीं आता है। उसका कारण ये होता है कि जब आप पहला इसमें 4 स्टेप फॉलो करना होता है सब्सक्राइब और बेल आइकन के लिए। पहले ये वाला रेड बटन को क्लिक करना होता है, उसके बाद आपको ये बेल आइकन का बटन जो दिखता है इसको प्रेस करोगे तो उसके बाद ये सारे ऑप्शन में आपको ऑल को प्रेस करना होता है। Then finally यदि आपको इस तरीके का इंटर ये फेस दिखाई देता है तभी आपके पास नोटिफिकेशन समय पे पहुंच पाती है।